नमस्काल मैं फ्रांशी राठोर और आप देख रही हैं निक्स्ट नाइन न्यूज स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्रेम में जिसमें आज हम चर्चा करने जा रहे हैं राजिस्थान की स्यासत के बारे में हमारे साथ इस वक्त मौझूद हैं हमारे सहियोगी सिराज जिन से जानेंगे कि आखिरकार राजिस्थान में अब क्या कुछ बड़ा नसारा देखने को मिल सकता है कॉंग्रेस खेमे में जिस तरह से इस राज हमने देखा है कि राजिस्थान में सच्चेन पाईलेट जो राश्ट महासाचीव के पद पर आ चुके हैं छतीजगर के प्रभारी न्यूक्ति किये जा चुके हैं लेकिन इस बीच ये देखा जा रहा है कि सच्चेन पाईलेट जो एक्टिब मोड में हैं लेकिन अशोग गहलोट जो राजस्थान के एक वक्त मुख्यमंत्री रह चुके हैं वो कहीं ना कहीं गायब हो चुके हैं कैसे देख रहे हैं क्या अशोग गहलोट का सियासी सफर अब धीरे-धीरे खत्म होता हूँ नजर आ रहा है जी देखे मुझे नहीं लगता कि उनका सियासी सफर जो है खत्म होता नजर आ रहा है क्योंकि भले ही कॉंग्रेस इसने नजरणादास कर रही है लेकिन कॉंग्रेस को इस बात को भाग भी समझना होगा कि जो किसी राज्य का मुख्यमंत्री रह चुका है और उसे आप एकदम से साइड लाइन करते हैं तो ये कहीं न कहीं कॉंग्रिस के लिए एक बड़ा जटका हो सकता है क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा है कि वसंदरा राजे और सिरा सिंग चौहान को बीजेपी ने साइड लाइन कर दिया लेकिन इसके बावजूद भी आला कमान से उन्हें फोन जाता है और उनसे बाचित की जाती है उनसे राय मशौरा लिया जाता है और फिर अब सिरा सिंग चौहान को लोग सबचिनाव में भी उतारा जा रहा है तो ये कमी कहीं न कहीं बीजेपी में जरूर है कि आज अच्छी बात है अगर आप किसी और नेता को मुका देना चाहते हैं युवा को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो ये सही बात है लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर आप बड़े दिगजो को साइड लाइन करते हैं जैसे कमलनात को लेकर अभी चर्चाएं हो रही थी वो भी बीजेपी की तलाश में थे लेकिन कहीं न कहीं राहुल गांदी का फोन जाता है उनसे बातचीत होती है और फिर कमलनात कहीं जहने के बाद भी अगर उनको नजर रंदास किया जाता है तो निश्चीत तोर पर यह कॉंग्रिस के लिए बड़ा जटका होगा और यही वो बड़ी वज़ा है कि कॉंग्रिस से बड़े बड़े नीता जो है वो दावन चुड़ा रहे हैं लेकिन सिराज जो हाल ही में सीट से जो परंपरागत सीट मानी जाती है गहलोष सहाब के लिए देखा गया है कि तीन बार मुख्य मंदिरी रहे पांच बार सांसद रह चुके हैं और अब यहां पर अशोग गहलोष को लेकर यह कहा जा रहा है कि शायद ही उनने टिकेट मिले सचन पाइलिट को एक बड आने वाले समय में गहलोष के बेटे को तो आगे किया जाएगा पाइलिट को आगे किया जा रहा है लेकिन यहां पर अशोग गहलोष से जो नाराजगी एक वक्त राहुल गांदी की बताई गई कि अशोग गहलोष की रणनीतियों पर हमने राजिस्थान के चुनाव कि इसमें पूरी होती है अब सिर्फ हम यह कहें कि सचीन पाइलट के वज़से हार गए या ऑशोग गहलोष की वज़से हार गए तो यह कहीं न कहीं कह सकते हैं कि निस्पछता नहीं होगी की कि कहीं न कहीं अशोग गैलोष भली मुख्य Mullet के तौरब आगे थे सचीन इसमें भी यह भी सचाई है कि कॉंग्रिस जो है वो इस चुनाओ के दरान कह सकते हैं थोड़ी धीली पढ़ती हुई नजर आई और खास तोर पे सचिन पाइलेट भी उतने एक्टिव नजर नहीं आये थे विदान सबा चुनाओ के दरान तो आखरी सवाल यहां पर यही बनत लगतार सचिन पाइलेट आगे दिख रहे हैं चाहे हम बात करें जमीनी इस तरप या चाहे राजनीति के इस तरप तो लगतार सचिन पाइलेट जो है अब कही ना कही एक्टिव नजर आ रहा है तो निशी तोर पर और अशोग गैलोट पहले जितने कह सकते हैं वारता करते कि अशोग कहलोट क्या वाकई में साइडलाइन कर दिये जाएंगे यहां पर आपको बयान भी सुना देते हैं कि सचिन पाइलेट किस तरीके से मोधी सरकार को चुनोती देने में जरासा भी पीछे नहीं अट रहे हैं और कहीं ना कहीं पाइलेट की यही एक्टिवनेस आलक को में देख लो क्या हाल हैं मैं किसी की बुरा ही नहीं करता हूं लेकिन जो हालात पाकिस्तान में हैं बंगलादेश में हैं शिरलंका में हैं नेपाल में हैं बर्मा में हैं आज हिंदुस्तान में क्यों इसा हालात नहीं है क्योंकि हिंदुस्तान के इन जो संस्थाइम ये नितिकत तरीके से अभी चन्दिगण में चुना हुआ महापौर का चोटा सा चन्दिगण चोटा सा चुनाओ लेकिन दिन दहाडे वोटों को सरकार के अधिकारी अगर खालिज कर रहे हैं वैं तो धन्यवाद देना चाहतो सुप्रीम कोट का आपने इंट्रिवीन करकर न आती हो आज सुप्रीम कोट देश का है सुप्रीम कोट का कोई भी ओडर आता है हम सब उसको क्यों मानते हैं सुप्रीम कोट का जज़ भी इंसान ही है लेकिन एक सुप्रीम कोट की माननेता है कि अगर सुप्रीम कोट ने कुछ कह दिया तो सब को सारी पाड़िस को स्विकार करती हैं आज अयुद्ध में राम मंदर का निर्मान हुआ तो सुप्रीम कोट ने कहा किया मंदर बनना चाही हमने सुप्रीम कोट ने कहा में खुश हुई हमारा मंदर बन रहा है लेकिन अगर कोड्स की, इलेक्शन कमिशन की सारी संस्थाओं की विश्वसनिता को, पारदर्शता को, क्रेडिबिल्टी को, जान बूज के खतम करेंगे जिस हत्तावेटे लोग हैं तो लोगों का विश्वास उठ जाएगा और इस देश में जमूरियत में, लोगतंत्र में सबसे बड़ी बात विश्वास होती है अगर विश्वास नहीं है तो पेटी में बटन दबाने का कोई मतलब नहीं है इन सब बातों पे हमें सोचना पड़ेगा नौजवानों को खास कर आने वाला समय आप लोगों का है और हम सब आपको वादा करते हैं समय अच्छा हो या बुरा हो जो परिवार का अपना पना आप लोगों को ने हमें दिखाया है उसी प्यार से उसी महबबत के साथ हम आपको आगे लेकर चलेंगे उस साथ में एक जुटता से आगे बढ़ेंगे चुनोती का सामना करेंगे आज राहूल गांदी जी यात्रा कर रहे है हमारी पार्टी के अध्यक्षखर के साथ देश बर में घूम रहे हैं लोगों को जोड रहे हैं और मुझे पूरा विश्वास है ये भाजपके साथी घवराए हुए क्यू है जब एंडिया लाइन से खटा हो गया सारे दले खटे हो गए इन सारे दलों का वोड जोड़ो तो 65 परसंट होता है और एंडिया का वोड जोड़ो तो 35 परसंट होता है अब भाज़न देते हैं 300 पार, 400 पार बहग्वान का शोकर है 500 पार नहीं बोला वो तो बोल सकते हैं, बोलने में को फरग नहीं पड़ता, लेकिन हम सबको याद रखना पड़ेगा कि यह चुनाव भी नहीं चाहते थी कि सचिन पाइलेट राजिस्थान को संभाले, बलकि वह यह चाहते थी कि अगर वह दिल्ली की सियासत में एक्टिव हो जाते हैं, तो राजिस्थान भी उनके हाथों में होना चाहिए, अब देखते हैं कि आने वाले समय में अशोग गहलोत के लिए क्या कुछ सोच विचार किया जाता है, क्या राहुल गांदी और प्रेंक तुनाइन नूस